आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello दोस्तों, आज का हमारा क्वेश्चन है निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में रिक्त खानों के पदों को ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे हमको रिक्त स्थान दिए गए, मतलब एक समांतर श्रेणी दी गई है, माइनस चार रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान फिर छः। यहाँ पे हमको समांतर श्रेणी में जो रिक्त स्थान है इनके हम पदों को ज्ञात करना है। तो चलिए मान लेते हैं इनमें हमको ए ए है, फिर इस वाले पद में हमारा बी है, इस वाले बॉक्स में हमारा सी है, इस वाले बॉक्स में हमारा डी है। अब हमको ए बी और सी और डी का मान ज्ञात करना है। तो इस समांतर श्रेणी में जो हमको पहला पद दिया गया है, प्रथम पद हमारा क्या दिया गया है, ए बराबर दिया गया है माइनस में चार, और जो हमको छठा पद दिया गया है मतलब टी सिक्स दिया गया है, वो दिया गया हमारा छः। अब हमको पता है कि समांतर श्रेणी के एनवां पद का सूत्र क्या होता है। एनवां पद का सूत्र होता है टी एन बराबर प्रथम पद मतलब A plus N minus one और डी मतलब यहाँ पे सार्वंतर, सार्वंतर मतलब दो पदों के बीच की अंतर, दो किन्हीं भी दो पदों के बीच के अंतर। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो टी सिक्स को हम क्या लिख सकते हैं, टी सिक्स को हम लिख सकते हैं ए प्लस छः माइनस वन और डी बराबर छः। तो यहाँ पे हमको पहला पद क्या दिया गया है, पहला पद हमको ए का वैल्यू हमको यहाँ पे माइनस चार पता है, प्लस में छः माइनस वन क्या हो जाता है हमारा पाँच डी इज इक्वल टू छः। यहाँ से हमको पाँच डी बराबर क्या मिल जाएगा दस। यहाँ से हमको सार्वंतर डी बराबर क्या मिल जाएगा, डी बराबर हमारा हो जाएगा दो, मतलब सार्वंतर हमारा दो आ गया। अब हमको सार्वंतर दो पता है तो हमको ए का मान कैसे आ जाएगा, ए का मान हमारा आ जाएगा माइनस चार प्लस में दो इज इक्वल टू माइनस दो, मतलब ए इसके प्रथम पद के जस्ट बगल वाला एलिमेंट है, अवयव है, तो इसका मतलब ए का मान आ गया माइनस दो, ये हो गया हमारा ए का मान। अब बी का मान कैसे आ जाएगा, बी का मान आ जाएगा ए का मान प्लस में सार्वंतर मतलब दो, तो ए का मान हमारा माइनस दो है प्लस में दो मतलब ये आ गया हमारा जीरो। इसी तरह अगर हम सी का मान देखेंगे तो सी का मान आ जाएगा बी का मान प्लस में दो, यहाँ पे बी का मान क्या है हमारा जीरो प्लस में दो इज इक्वल टू आ जाएगा हमारा दो। इसी तरह अगर हम देखें डी का मान क्या आ जाएगा हमारा, डी का मान आ जाएगा सी का मान प्लस में दो, और सी का मान हमारा दो है प्लस में दो, और दो प्लस दो चार। यहाँ पे हमने ए का मान कैसे निकाला, माइनस चार में सार्वंतर जोड़ दिया, फिर बी का मान कैसे निकाला, ए में सार्वंतर जोड़ दिया, सी का मान कैसे निकाला, दो में मतलब कि बी में सार्वंतर जोड़ दिया, इसी तरह डी का मान भी आ गया। तो यहाँ से हमने ए बी सी डी का मान ज्ञात कर लिया। अब यहाँ पे हम रिक्त स्थान में यहाँ पे लिख सकते हैं इसका मान माइनस दो है, इसका मान जीरो है, इसका मान दो है, इसका मान चार है। तो हमारी श्रेणी पूरी कंप्लीट हो गई, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।